ये चूना बहुत अच्छी दवा है हमारे घर के उन सब बच्चों के लिए जिनकी लंबाई नहीं बढ़ रही है अगर ऐसे बच्चे आपके घर में हैं जिनके बारे में आपको लगता है कि लंबाई नहीं बढ़ रही हैं इनको नियमित चूना खिला दीजें गेहुं के दाने के बरावर साल बर खिला दीजे लंबा ही बहुत बड़ी है जो घर में ऐसे बच्चे हैं जिनकी बुद्धी कम है मतीमंद बच्चे जिनको हम कहते हैं mentally retarded उन सब बच्चों की सबसे अच्छी दवा ये चूना दो-तीन साल लगातार खिलाईए गेहुं के दाने के बरावर दही में नहीं तो पानी में नहीं तो दाने हमारे घर में माताएं हैं जिनकी उमर पचास वर्ष हो गई है और जिन माताओं की उमर पचास वर्ष हो जाती है उनका मासिक धर्म बंद होता है मासिक चक्र बंद होता है फिर वो माताओं को जितनी तकलीफें होती हैं मासिक चक्र बंद होने से उनकी सबसे अच्छी दवा ये चूना ही है आप उनको गए रोज चूना खाएं ये उनके दाने के बरावर हमारी यहां बहुत सारी बहने बैठी हैं इस बात को द्यान से सुने घर में हमारी सबी बहने और माताओं जो मासिक धर्म की समस्या से परेशा हैं उनका मासिक धर्म समय से नहीं आता आता है तो बहुत खून आता है या उसमें कई बार समय बहुत लगता है इन सब मासिक दर्म की बीमारियों में दर्द बहुत होता है आप चूना खाईए गेहूं के दाने के बराबर दही में नहीं तो डाल में नहीं तो गरम पानी में यह जो चूना है ना यह बहुत अद्वुद दवा है उन सबी मरीजों के लिए जिनको पीलिया होता रहता है अकसर जॉन्डिस जिनको भी जॉन्डिस होता है उनको आप गन्ने के रस में गेहूं के दाने के बराबर चूना मिलाखे दीजी आदा गिलास गन्ने का रस गेहूं के दाने के बराबर चूना बहुत जल्दी पीलिया ठीक होगा और बार बार पीलिया होना बन दोगा ये जो चूना है ना ये नपुन सकता की बहुत अच्छी दवा है अगर कोई पुरुश ऐसा है जिसके वीर में शुक्राणों की संख्या एकदम निल है या बिल्कुल कम है उनको आप चूना खिलाइए दो-तीन साल चूना दीजिये उनको गन्य के रस्मे वीर में शुक्राणों की संख्या बढ़ेगी ऐसी कई माताएं जिनके शरीर में अंडे नहीं बनते ओविलेशन का अब उनका गरबड़ी है उनको आप चूना खिलाइए बहुत जल्दी उनकी विमारी ठीक हो ये जो चूना है ना आपके रीर्ड की हड़ी में कहीं कोई तकलिफ आ जाए जैसे कई बार लीर्ड की हड़ी का जो लंबर रीजन है इसमें गैप आ जाता है एल वन, एल डू, एल टू, एल ट्री, एल फॉर के बीच में गैप आ जाता है इसको ठीक करने की ताकत चूने में ही है चूना खिये कभी हड़ी क्रैक हो जाए तो हड़ी को जोड़ने की सबसे ज़्यादा ताकत चूने में चूना खिये एड़ी की दर्द है, पैर की एड़ी का दर्द है चूना खिये ठीक हो पंजों में दर्द है, चूना खिये ठीक हो आपके दात में अकसर ठंडा गरम पानी लगता है तो आप चूना खा लीजे बिल्कुल ठीप हो जाए दात में कीड़े बहुत लगते हैं चूना खाइए नहीं लगेंगे दात हिलते हैं कमजोर हैं चूना खाइए मजबूत हो जाए ये एक चूना सब्तर बीमारियों में कामाता है सब्तर और ये ईश्वर में हमें सबसे ज़्यादा दिया है सब्तर बीमारियों में कामाता है आप कभी भी इसको याद रखे मैं सबको यही कहता रहता हूँ कि आप चूना खाईए, चूना लगाईए मत कभी किसी ये चूना लगाने के लिए नहीं है, खाने के लिए और ये चूना हम खाएं तो दो ही बातें याद रखनी है पत्थर वाला खाना है पत्थर वाला चूना एक आता है एक सीव वाला भी आता है तो सीव वाला नहीं खाना पत्थर वाला और ये ही चूना है पत्थर वाला जो पान की दुकान में मिलता है इसे यान रखिया, बस एक ही व्यक्ति, चूना ना खाएं, एक सावधनी है इसमें, जिनको पत्थरी की बीमारी है, जिनको गॉल्ब्रेडर स्टोन है, वो चूना ना खाएं, जिनको किड्नी स्टोन है, वो चूना ना खाएं, जिनको मूत्रपिंड में पत्थर है, वो चून बाकी सब्गा